अलो दोस्तो ये है दीपिका का घर दीपिका की ममा अकेली बैठी है और जूस पी रही है और तब ही वहाँ दीपिका के पपा आ जाते हैं हे कैसी हो तुम मैं ठीक हूँ आप कैसे हो मैं भी ठीक हूँ क्या पी रही हो मैं औरेंज यूस पी रही हूँ क्या आप भी पियोगे नहीं यार तुम पियो मैं तो बहुत थग्या हूँ ओफिस में बहुत खाम ता नया क्लाइंट था उसको रस्ते में छोड़के अब इस सीधा घर आ रहा हूं ओ डिपिका कहा है अरे डिपिका को लाना तो मैं बूली गया यार तुम्हारा ध्यान कहा है आज कल ओ यार मैं अभी लेके आता हूं उसे प्लीस आप जल्दी जाओ और डिपिका को घर पे लेके आओ उसका बहुत सारा स्कूल का काम पैंडिंग बढ़ाया और कल उसको स्कूल जाना है देखना मैं यू गया और यू आया सच में जूस पेने का तो मजा ही आ गया अभी यार दिपिका को बापा को पताने क्या हो गया हर चीज़ बूल जाते हैं एनिवेज मैं अभी इस नान करके खाने की तैयारी करती हूँ हे बगवान मैं भी जूस का डिपा यहीं पर भूल गई हाँ बहुत थब गई आया है तुम गरम गरम पानी से नहाने का तो मज़ा ही आ गया और शुकर है देपिका के पापा का तोलिया बढ़ा था और यह इतना लंबा है कि मेरी साड़ी भी इसके सामने चोटी पड़ती है चलो एनिवेज अभी इस ड्रेस को दोने के लिए डाल देती हूँ और किचन में जाके जल्दी से खाना उनाती हूँ बहुत बूह लगी है ओ यह सही है इन कपड़ों मैं बिल्कुल सही फील कर रही हूँ सच में अपने घर जैसा सुकॉन कहीं नहीं हे बगवान इतने सारे बर्तन अभी इतने सारे बर्तन कौन दोएगा और साथ में खाना भी बनाएगा यह इतने सारे बर्तन हो कैसे के ओ दीदी आई थी कल और सुबह किसने बर्तन दोए नहीं अभी मैं क्या करूँ हाँ फ्रिज में देखती हूँ जल्दी बनाने के लिए क्या चीज पड़ी है शुकर है भगवान का याम पर पास्ता पड़ा है अभी यही बना दूँगी बस अभी जल्दी से इसको होन में डालते हैं और फिर बरतन दोती हूँ यह काम तो फिनिश हुआ बरतन धुल गए अभी पास्ता देखती है अगर बन गया तो खाना काउं जल्दी से अरे इसको तो अभी और भी समय लगेगा चलो जब तक चलगे टीवी देखती हूँ ममा अरे यह दो दीपिका की वाज है लगता दीपिका आ गई है ममा ममा मैंने आपको बहुत मिस किया बेटा मैंने भी तुमें बहुत मिस किया तो नानी के घर में तुमने मस्ती की यह ममा मैंने नानी के घर पे बहुत मस्ती की अच्छा तो मेरी गुडिया ने और क्या क्या नानी के घर पे ममा ममा मैंने वहां पे डॉल के साथ कहली और आपको मौदू है नानी के नेबर में बच्चे हैं उनके साथ बहुत मस्ती की ममा मुझे बहुत बुग लगी है पलीज जल्दी खाना बना लो हाँ राजा मैंने तुमारा फेवरिट पास्ता बनाने के लिए रखा है ये तैंक्यू ममा मैं मज़े से खाऊंगी बेटा तुम्हारे पापा कहा है पापा वो तो गाड़ी पार करने के लिए गए थे आ रहे होंगे छीक है अच्छा ऐसे करो तुम जल्दी से सनान करके आओ और उसके बाद हम खाना खाएंगे और हमें स्कूल का काम भी करना है बट ममा मैंने स्कूल का काम तो कर लिया वो तुमने कब किया दरहसल मैं बुक्स अपने साथ ले गई थी तो मैंने नाने के घर पे सारा काम कर लिया ओ वाओ ये तुमने बहुत अच्छा किया बेटा ओके दें तुम जल्दी से सनान करके आओ हम खाना का के बाद में टीवी देखेंगे येस ममा मैं बारवी वाला शो देखूंगी ओके राजा हम दोनों बारवी वाला शो देखेंगे चीक है ममा मैं जल्दी से नहा के आती हूँ सच में मेरी बेटी तो बिल्कुल मेरी जैसी है सारा काम एडवांस में ही कर लेती है चलो अभी मैं थोड़े तीवी देखती हूँ चलो अच्छा है तुम भी जल्दी गाड़ी पार करके आ गए हाँ मैंने गाड़ी पार कर दी बहुत भूग लगी है यार मैंने सुपे से कुछ खाया नहीं क्यों क्या हुआ नया कलाइंट था बहुत काम था तो इसलिए मुझे पूरा दिन टाइम ही नहीं मिला है ओ मैंने पास्ता ओवन में डाला हुआ है जल्दी बनने वाला ही होगा फिर हम लोग खाना खाते हैं तो दैस परफेक्ट मैं जल्दी से नहा कर आता हूँ और उसके बाद हम बैठके खाना खाते हैं ओ तुम नहाने जा रही हो तो चलो फिर मैं आवन में जाकर देखती हूँ अगर पास्ता तयार है तो मैं टेबल पर लेकर आती हूँ तुम भी जल्दी नहा कर आ जाओ ठीक है मैं यूँ गया और यूँ आया ओ लगता है पास्ता तयार हो गया देखते हैं कैसा बना है वाव इसका गलर तो बहुत अच्छा है सबी जल्दी से आ जाओ पास्ता तयार है ममा येस दीपिका ममा क्या मैं आपके गोदी में बैठ जाओ प्लीज अजी बेटा आओ और मेरी गोदी में मेरे साथ बैठ जाओ ये ओ नाने के बाद तो बहुत अच्छा लग रहा है दीपिका बेटा आप अपनी चेर पर बैठो ममा के साथ क्यों बैठे हो नहीं नहीं इसे मेरे पास बैठे रहने दीजे मुझे अच्छा लग रहा है ठीक है अगर तुम्हें कमफर्टेबल लग रहा है तो इस ओके चलो खाना खाएं और फिर हम दोनों टीवी देखने जा रहे हैं इसके बाद मेरा और दीपिका का पार्टी टाइम है येस ममा ठीक है और उसके बाद सब खाना खाने लगते हैं